हेलो चिल्डरन माई नेम इस कारश्मा तोड़े इस यर सोड़ी टाइम होलो फ्रेंड्स मेरा नेम पिंकी है मैं गुड़ गर्ल हूँ क्योंकि मैं हमेशा अपना वर्क अपने आप फिनिश करती हूँ और मेरी मदर जो भी हेल्दी फूर देती है मैं उसे भी इट करती हूँ ये मेरा बिग एंड ब्यूटिफुल हाउस है जिसमें मैं अपनी फैमिली के साथ रहती हूँ मेरी फैमिली में सिक्स मेंबर्स है मेरे ग्रैंड फादर, मेरी ग्रैंड मदर, मेरे फादर, मेरी मदर, मेरा ब्रदर शीनू और मैं हम सब बहुत प्यार से रहते हैं शीनू पहले गुट बेबी नहीं था क्योंकि वो हमेशा कुरकुरे, चेप्स, बर्गर, फ्रेंच फ्राइज, चॉकलेट काना पसंद कहता था आइस क्रिम तो उसकी बहुत फेवरेट थी मेरी मदर हमेशा हमें समझाती है हमें गुट बेबी बनना चाहिए और हेल्दी फूड इट करना चाहिए ताकि हम स्ट्रॉंग और फिट रहें एक दिन मेरी मदर ने मुझे और मेरे ब्रदर को स्कूल ड्रॉप किया जब हमारे टीचर हमें टीच कर रही थी तो एक स्टूडेंट की रोने की अवाज आई मेरी टीचर ने देखा तो उन्हें पता चला मेरा ब्रदर शीनू क्राए कर रहा है मैम शीनू के पास गई और बोला वाट हैपन बेटा वाई आर यू क्राइंग तब शीनू ने बताया उसे स्टमक एक है मेरी टीचर ने तुरंत मेरी मदर को कॉल किया और उनसे रिक्वेस्ट करी कि वो स्कूल आजाए मेरी मदर स्कूल आई और शीनू और मुझे वहाँ से अपने साथ डारेक्ट हॉस्पिटल ले गई हॉस्पिटल में हमें जॉक्टर मिले डॉक्टर ने मेरे ब्रदर से पूछा What happened बेटा? Why are you crying? तब शीनु ने बताया उसे स्टामर केक है डॉक्टर ने उसे चेक किया और शीनु को इंजेक्शन भी लगाया मुझे इंजेक्शन से बहुत डर लगता है मेरी मदर ने भी डॉक्टर को बताया कि शीनु हमेशा जंक फूड इट करता है डॉक्टर ने हमें समझाया अगर हम हेल्दी और स्ट्रॉंग बनना चाहते हैं तो हमें जंक फूड से दूर रहना चाहिए अगर हम बर्गर, चेप्स, कुरकुरे, कोल्रेंग, आइस क्रेम, चॉकलेट ये सारा जंक फूड खाएंगे तो हम बिमार हो जाएंगे उस दिन के बाद से शीनु गुड बेबी बन गया और वो हमेशा हेल्दी फूड इट करने लगा मुझे देखकर अब वो भी मेरी मदर की वर्क में हेल्प करने लगा ये देखकर मेरे पेरेंट्स को बहुत खुशी हुई और वो हमें पिक्निक पर एक कैम्प में लेकर गए जहां पर शीनु और मेरी फादर ने बोटिंग और फिशिंग भी करी अगर हम हेल्दी और स्ट्रॉंग रहना चाहते हैं तो हमें जंक फूड नहीं खाना चाहिए हमें हमेशा ग्रीन वेजेटेबल्स फ्रूट्स पल्सस मिल्क चपाती राइस ये सब खाना चाहिए थैंक यूँ